आज की रेसिपी है amrud ka halwa या बर्फी, जो बहुत ही टेस्टी होती है और आसानी से भी बन जाती है। हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं नीलम, M2 Masalas Magic में आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो फ्रेंड्स, रेसिपी बनाना शुरू करते हैं। यहाँ मैंने ये तीन मीडियम साइज़ के अमरूद लिए हैं। इन्हें मैंने अच्छे से साफ कर लिया था और ये अमरूद हल्के से पके हुए हैं। अब इनके दोनों किनारों को अमरूद के काट देंगे और इन्हें रफली हम चॉप कर लेंगे। अमरूद को मैंने देखिए बड़े-बड़े टुकड़ों में काट लिया है। अब इसको हम पैन में डाल देंगे और इसमें हम डालेंगे थोड़ा सा पानी और इसको हम गलने तक पका लेंगे। ये 10-15 मिनट में अच्छे से गल जाएंगे। बॉईल किए हुए अमरूद को ठंडा कर लिया था और इसे अब मिक्सी के जार में डाल देंगे और अब इसको हम ग्राइंड कर लेंगे। देखिए फ्रेंड्स, अमरूद को अच्छे से ग्राइंड कर लिया है। अब इसका हम पल्प निकालेंगे। इसको हम चलनी से अच्छे से छान लेंगे। थोड़ा सा पल्प जार में बच गया था, इसलिए मैंने इसमें थोड़ा सा पानी डाल के इसे भी डाल दिया है। अब हम और थोड़ी देर तक इसी तरह चलाएंगे और देखिए फ्रेंड्स, सारे बीज ऊपर हैं और एक स्मूथ सा पल्प हमें मिल जाएगा। ये देखिए कितने सारे बीज निकले हैं इसमें। ये देखिए फ्रेंड्स, कितना क्रीमी और स्मूथ सा अमरूद का पल्प निकला है। अब हम गैस पर पैन रखेंगे, उसमें डालेंगे हम एक चम्मच देसी घी। इसको गर्म होने देंगे। इसके बाद में जो हमने अमरूद का पल्प निकाल के रखा था इसे हम डाल देंगे और इसको हम चलाते रहेंगे अच्छे से। गैस को अभी मैंने मीडियम फ्लेम पर रखा है। ये थोड़ा सा पानी डाल के अमरूद का पल्प और बचा हुआ डाल दिया और इसको अच्छे से चलाते हुए हम पकाते रहेंगे। ये देखिए फ्रेंड्स, एक कटोरी मैंने यहाँ पर चीनी ली है। यहाँ चीनी और अमरूद का पल्प दोनों बराबर होना चाहिए। एक कटोरी पल्प था, उसी कटोरी से मैंने चीनी एक कटोरी डाल दी है। इसके बाद आधा चम्मच लेंगे कॉर्नफ्लोर या अरारोट, आपके पास जो हो उसे डाल लें। उसमें मैंने पानी डाल के अच्छे से घोल लिया है। अब इसको हम कढ़ाई में डाल देंगे और इसे अच्छे से मिला देंगे। अरारोट या कॉर्नफ्लोर डालने से इसमें बाइंडिंग बहुत ही अच्छी आ जाएगी। ये देखिए फ्रेंड्स, मैंने इसमें लिया है पानी और इसमें थोड़ा सा ग्रीन कलर का फूड कलर डाल दिया है। आप चाहें तो इसे स्किप भी कर सकते हैं, बस इससे इसका कलर बहुत अच्छा आएगा इसलिए डाला मैंने। एक बार में सारा कलर नहीं डाला मैंने, थोड़ा थोड़ा करके कलर डाला है। आपको जितना पसंद हो उतना ही कलर डालें। अब बस लगातार चलाते रहना है मीडियम फ्लेम पर, अगर नहीं चलाएंगे तो ये जल जाएगा।
थोड़ी देर चलाते रहने के बाद में देखिए फ्रेंड्स, हलवा थोड़ा सा थिक होने लगा है। अब इसमें हम डालेंगे खरबूज के बीज, कहीं कहीं इसे मगज का बीज भी बोलते हैं। ये मैंने दो चम्मच डाल दिए हैं। इसे अच्छे से करेंगे मिक्स और लगातार चलाते रहेंगे। थोड़ी देर बाद में मैंने यहाँ आधा नींबू का रस डाल दिया है। नींबू का रस डालने से इसका टेस्ट और भी बढ़ जाता है। अब इसे करेंगे हम अच्छे से मिक्स और लगातार चलाते रहेंगे, क्योंकि अगर हमने लगातार नहीं चलाया तो ये जल जाएगा तली में। ये देखिए फ्रेंड्स, पहले से कितना थिक हो चुका है। थोड़ी देर चलाने के बाद में देखिए फ्रेंड्स, अब ये हल्का हल्का कढ़ाई में चिपकना कम हो गया है। अब इसमें हम डालेंगे एक चम्मच देसी घी। देसी घी डालने से हलवे में बढ़िया सी शाइनिंग आएगी और ये खाने में भी टेस्टी लगेगा। देखिए फ्रेंड्स, अब amrud ka halwa कढ़ाई में बिल्कुल नहीं चिपक रहा है और ये जमने की कंसिस्टेंसी तक आ चुका है। बस हमें इतना ही पकाना है। गैस को हम ऑफ कर देंगे और अब एक ट्रे लेंगे। इसमें मैंने घी लगा लिया है। अगर आपके पास बटर पेपर हो तो आप बटर पेपर लगा लें। अब हलवा को मैं इसमें डाल दूंगी और इसे हम धीरे-धीरे अच्छे से फैला के सेट कर लेंगे। इसे रूम टेम्परेचर पर छः घंटे के लिए ठंडा होने के लिए रख दें और यदि जल्दी है तो फ्रिज में तीन घंटे में अच्छे से सेट हो जाएगा। देखिए फ्रेंड्स, ये अच्छे से सेट हो गया है। गार्निशिंग के लिए मैंने इसमें थोड़े से मगज़ के बीज ऊपर से और डाल दिए थे। अब इसकी हम कर लेंगे पीस। ये थोड़ा सा एक्स्ट्रा मैंने निकाल दिया यहाँ से, जिससे पीस सारे बराबर लेवल में हो जाए अच्छे से। ये देखिए फ्रेंड्स, एक पीस मैं आपको निकाल के दिखाती हूँ। ये कितना बढ़िया बना है और बहुत ही टेस्टी लाजवाब है ना, एकदम परफेक्ट amrud ka halwa. फ्रेंड्स, आपको रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ हमें सपोर्ट करें, वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें जिससे आपके पास सारे नोटिफिकेशन मिलते रहें। Thank you for watching.